ब्रह्म सूत्र के आप लोगों का चल रहा है 179 नंबर पेज में कि ये जो शरीर में अहम बुद्धि है, ये मिथ्या ज्ञान है, गौण ज्ञान नहीं है। नहीं, गौण ज्ञान नहीं है।
नहीं।
गौण ज्ञान वहाँ पर होता है जहाँ पर दो वस्तु में सादृश्य हो और भेद ज्ञान हो दोनों का। नहीं, सिंह हो मानवक हो, बालक से शेर भिन्न है, दोनों का सादृश्य है, ठीक है ना?
मानव।
तब जा कर के वहाँ पर गौण ज्ञान होता है, वो मिथ्या ज्ञान नहीं है। मिथ्या ज्ञान में क्या होता है?
अभेद।
अभेद रहता है, है ना? एक अधिष्ठान है सत्य, ये कल्पित है, ऐसा भेद ज्ञान नहीं रहता है, उसको मिथ्या ज्ञान कहते हैं, है ना? तो इसलिए कहा चाहे आत्मा अनात्मा का, आत्मा और अनात्मा का जो है विवेक जिसको नहीं हुआ है, जिसको नहीं हुआ है ठीक से तत्व का साक्षात्कार।
नहीं।
सामान्य रूप से आत्मा अनात्मा का ज्ञान तो हो गया, लेकिन साक्षात्कार नहीं हुआ है। ऐसा जो पंडित है, हाँ, उनको जो अहम बुद्धि हो रही है वो भी अध्यास मूलक है। जैसे अजा अभिपाला नाम, भेड़ बकरी चलाने वाले को भी जैसा ज्ञान है शरीर में अहम बुद्धि, है ना, ये पंडितों को भी वही ज्ञान है, है ना। इसलिए तस्मात् देहादि व्यतिरिक्त आत्मा अस्तित्ववादी नाम, देहादि से व्यतिरिक्त आत्मा है ऐसा जो कहने वाले हैं, मानने वाले, उनमें भी जो देहादि में अहम बुद्धि हो रही है वो भी मिथ्या ज्ञान है, भ्रम ज्ञान है, गौण ज्ञान नहीं है। लग गया? हाँ, इसलिए क्या हुआ, ये शंका थी ना कि भाई ज्ञानी जीते जी और शरीरत्व को कैसे प्राप्त करेगा, है ना? इसलिए शरीर छोड़ने के बाद अशरीरत्व को प्राप्त करेगा। जीते जी सशरीरत्व, ये जीते जी अशरीरत्व, जीते जी अशरीरत्व कैसे होगा?
नहीं। अच्छा।
सशरीरत्व होना चाहिए, ऐसा था कि नहीं? लेकिन ये सशरीरत्व है मतलब शरीर में जो अध्यास है ये तो मिथ्या ज्ञान है, हैं? मिथ्या ज्ञान से है। इसलिए मिथ्या ज्ञान की जब निवृत्ति होगी तो सशरीरत्व की निवृत्ति हो जाएगी, है ना? ये कहा तस्मात् भाष्य में आया मिथ्या प्रत्यय निमित्तत्वात् सशरीरत्वस्य। लग गया? हाँ, ठीक है। इसलिए मिथ्या प्रत्यय है निमित्त जिसका, मिथ्या प्रत्यय है निमित्त जिसका है कि नहीं, उसको कहेंगे सशरीरत्व। क्या कहेंगे?
सशरीर।
प्रत्यय का अर्थ ज्ञान, मिथ्या ज्ञान है। मतलब शरीर में जब अभिमान है मिथ्या ज्ञान से, तो ब्रह्मज्ञानी तो नहीं हो सकता वो, उसको ब्रह्मज्ञानी नहीं कह सकते, ब्रह्मवादी कह सकते हो। क्या कह सकते हैं? ब्रह्मवादी कह सकते हैं, ब्रह्मज्ञानी नहीं। हो गया? हम्म, ये हो गया। इसलिए क्या होगा? सिद्धम जीवतोपि विदुषो अशरीरत्वम, ये हुआ। इसलिए जीते जीवी विद्वान जो ज्ञानी है, हाँ, वो अशरीरत्व को प्राप्त करेगा। इसलिए ज्ञानी में अशरीरत्व सिद्ध है, निश्चित है, है ना। इसलिए अशरीरम भाव आगे लिखें क्या? नहीं लिखें? हाँ, वही छांदोग्य माया। अशरीरम भाव न प्रिया प्रिय स्पृशतः, छांदोग्य में आता है। अशरीरम भाव न प्रिया प्रिय स्पृशतः, जो ज्ञानी अशरीर हो गया मिथ्या ज्ञान के निवृत्त से, हाँ, उनको प्रिया प्रिय बुद्धि नहीं होगी, अनुकूलता प्रतिकूलता नहीं होगी, राग द्वेष नहीं होगा। हो गया? हम्म। टीका देख लो। एक कह दिया तदुक्तम पश्वादिभिश्च अविशेषात शेषाम अतिरोहितार्थम जीवतो विदुषो स आगे जीवतो विदुषो, जो विद्वान जीवित है, प्रारब्ध है तब तो शरीर रहेगा। हम्म, इसलिए विद्वान क्या है? जीवित है। जीवतो जीता हुआ जो विद्वान है, श्रोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ है, है ना, उसमें क्या है? अशरीरत्व च, उसमें अशरीरत्व है, है ना। जीवन मुक्त महापुरुष में क्या है? अशरीरत्व है। तो अशरीरत्व के विषय में श्रुति भी है और स्मृति भी है प्रमाण। श्रुति प्रमाण भी है और स्मृति, इसलिए दोनों को दिखा रहे हैं।
और स्मृति।
श्रुति स्मृति उदाहरती, भामती में पेज नंबर 179 चल रहा है आप लोगों का। तो श्रुति स्मृति द्वितीय का
द्वितीय का द्विवचन।
द्विवचन, हाँ, श्रुति स्मृति उदाहरती, श्रुति और स्मृति का उदाहरण देते हैं भाष्यकार। तथा च, तथा च शब्द से बोलते हैं ब्रह्मविद विषया श्रुति ही, है ना? जीते जी अशरीरत्व को प्राप्त करने वाला हो गया ब्रह्मविद यहाँ पर। समझ में कि नहीं? हाँ नहीं तो वो तो दीवार में भी लिखा है। क्या लिखा है? कि जो है विज्ञानम आनंदम ब्रह्म ब्रह्म को जानते हो क्या है? विज्ञान स्वरूप है। वो तो कोई भी बोल सकता है। <laughs> नहीं, शरीर में अध्यास न हुआ हो जो अशरीरत्व को प्राप्त कर लिया, ऐसा जो ब्रह्म ज्ञानी है, ब्रह्मविद, उसको विषय करने वाली श्रुति, ब्रह्मविद विषया स्मृति श्रुति ही, ठीक है? क्या कह रहे हैं? तत् यथा अहि निर्वलयनी वल्मीके मृता प्रत्यस्ता सहिता एवं एव इदम शरीरम सेते। ये ज्ञानी के लिए कह रहे हैं नारायण। हम्म जैसे सर्प होता है ना सर्प, वो सर्प जो होता है, सर्प के ऊपर जो त्वक होता है, चमड़ी ऊपर की, कचुला बोलते हैं ना उसको, कचुला, और समय आने पर वो है, वो निकाल देता है वो, एकदम पूरा परत छोड़ देता है, और कहीं भी उड़ उड़ करके ऐसे फेंका पड़ा रहता है, उससे उनका कोई संबंध नहीं होता है।
नहीं
हाँ संबंध है उसका, देखता है कि क्या कैसा था क्या है करके। <laughs> ऐसा है ना। इसलिए कह रहे हैं कि जैसे अही निर्वलयनी है ना, निर्वलयनी बोलते हैं कोचला, केंचुला, हाँ केंचुला, अही मतलब सर्प को, है ना, तो सर्प का जो केंचुला है, हाँ वो तो निकल गया शरीर से, और कहाँ पर, कहीं ऐसे बाहर में पड़ा है।
किंचुला के
वल्मीके मृता प्रत्यस्ता, वल्मीक का कोई जानते दीमक, उसमें दीमक लग गया, कुछ लग गया, है ना, ऐसे के पड़ा रहता है वो, है कि नहीं?
दीमक सांप सांप
ऐसे सही था, ऐसे ही पड़ा रहे। <laughs> है कि नहीं? ये बोलते हैं एवं एव इदम शरीरम सेते, ऐसे ही ज्ञानी का शरीर जो है ना, ऐसे ही पड़ा रहता है, शरीर में अध्यास नहीं होता। तात्पर्य यह है कि सर्प का जैसे कोई संबंध नहीं होता है कंचुले में, यद्यपि था वो शरीर उनका, ये कंचुला भी उनका शरीर का ही भाग था।
बात
इसी प्रकार से ज्ञानी का शरीर तो था, लेकिन शरीर में जब अध्यास नहीं रहा, उसके साथ फिर कोई संबंध नहीं है। ये कह रहे हैं। <clears throat> हो गया ना भाई? हम्म, अभिमान नहीं रहता है, अभिमान नहीं रहता है। हम्म, इसलिए है जो अशरीरत्व को जो प्राप्त कर लिया हम्म, इसलिए जीते जी का वो ब्रह्मरूप हो गया। जीते जी ब्रह्मरूप ये बोलते हैं। इदम शरीरम शयते ऐसा ही शरीर पड़ा रहता है ज्ञानी का। मतलब संबंध नहीं रहता है। अथ अयम अशरीरो इसलिए वो ज्ञानी क्या होगा? अशरीर हो गया। हम्म और अमृत वो अमृत स्वरूप है उनका ज्ञानी का स्वरूप अमृत स्वरूप है वो। और क्या है? प्राणो। प्राणो क्या है? हाँ जो जी, जीता हुआ भी दूसरे की दृष्टि से प्राणन क्रिया करता हुआ भी ये कह रहे यहाँ पर प्राणो प्राणो कौन हो गया? प्राण धारण करता हुआ भी दूसरी की दृष्टि से ऐसा जो ज्ञानी प्राण लगे ना? है तो वो कौन? ब्रह्म है ब्रह्म रूपी है ब्रह्म एव। वो ब्रह्म रूपी है। और वो तेज एव, तेज का अर्थ क्या? संप्रकाश। तेज का अर्थ यहाँ पर संप्रकाश। वो संप्रकाश स्वरूपी है वो ज्ञानी है ना? हम्म अच्छा। और भी कहते हैं स चक्षुर अचक्षुरिव स कर्णो अकर्ण इव स वाग अवाग इव समना अमना इव स प्राणो अप्रणा अप, अप्राण इव इति च। ये भी श्रुति कहती है। वो ज्ञानी है ना स्वरूप से वो अचक्षु है। स्वरूप से क्या है? अचक्षु। मतलब चक्षु में कोई संबंध उनका नहीं है और उनकी दृष्टि से चक्षु बाधित हो गई। लेकिन उनकी दृष्टि से कोई चक्षु न होने पर भी है ना, लेकिन भक्त की दृष्टि से तो दिखती है। अरे स्वामी जी की आंखें अभी खराब हो गई, ठीक नहीं दिखाई दे रहा, चलिए स्वामी जी डॉक्टर के पास, बोलेंगे कि नहीं? तो दूसरी की दृष्टि से वो ज्ञानी कैसा है? सचक्षु है। <laughs> अपनी दृष्टि से ज्ञानी क्या है? अचक्षु, है ना? अचक्षुर सचक्षुरिव, ऐसा लगाना है। और ऐसा नहीं कि सचक्षु अचक्षुरिव, ऐसा अर्थात नहीं करना है। अचक्षु सचक्षुरिव, स्वरूप से वो क्या है? अचक्षु है। चक्षु से चक्षु का संबंध नहीं है। न होने पर भी मतलब बाधित चक्षु वाला है वो, उनकी दृष्टि से चक्षु बाधित है। अरे प्लास्टिक में जैसे पुतले नहीं होते हैं, प्लास्टिक का पुतला वो जान लिया आप तो प्लास्टिक है, है कि नहीं? <laughs> जान लिया कि प्लास्टिक है ये, तो बाधित हो गया नहीं सारा का सारा। हम्म इस प्रकार ज्ञानी अपने स्वरूप में वो क्या है? अचक्षु है, लेकिन दूसरे की दृष्टि से क्या है? सचक्षु।
चक्षु वाला की तरह है। इसी प्रकार आगे भी समझना, अकर्ण सकर्ण इव, उनकी दृष्टि से जो कान है कान, हाँ उसके साथ कोई संबंध नहीं है, बाधित है। अकर्ण होने पर भी वो सकर्ण, कर्ण वाला की तरह है, नहीं। हम्म और क्या है, अवाक सवाग इव, उनके लिए वो बाघ भी बाधित हो गई, वाणी बाघ इंद्रिय। और दूसरे की दृष्टि से क्या है, बाघ इंद्रिय वाला है। भाई स्वामी जी का आवाज़ बुलंद है, बोलते कि नहीं, वाणी बहुत सुंदर है, माइक की जरूरत नहीं है, इतने तेज बोलते हैं। हाँ वृद्धावस्था में भी इतने तेज है, बोलते हैं ना दूसरे की दृष्टि से। दूसरे की दृष्टि तो है ही वो ऐसे, दूसरे की दृष्टि से वो वक्ता है। <laughs> ज्ञानी अपने दृष्टि से कोई वक्ता नहीं है। <laughs> अवाक सवाग वो। <laughs> और क्या है, समना अमना वो, मन से रहित होने पर भी दूसरे की दृष्टि से वो समना, मन वाले है, वो मन वाले के, है ना। हाँ, सप्राण अप्राण वो, इसी प्रकार से उनका प्राण के साथ कोई नहीं है, प्राण तो उनके लिए बाधित हो गया, लेकिन दूसरे की दृष्टि से प्राण वाला है। हम्म, इसलिए जो है जन्मदिन मनाओ और क्या। <laughs> बड़ा विचित्र है, क्या कहा जाए, चलो न कहना ही अच्छा है आजकल, है ना। तो बोलते हैं कि यार भाई समय के अनुसार बदलना पड़ता है, बोल लोग नहीं बोलते हैं समय के अनुसार, परंपरा समय के अनुसार नहीं बदलती, परंपरा तो परंपरा है, सनातन परंपरा तो सनातन परंपरा है। हो गया यहाँ तक? <clears throat> अच्छा भाई, स्मृतिरपि च, स्मृति भी कहती है, भाष्य चल रहे हैं देखो भाई, स्मृतिरपि च किसके विषय में है?
उसी जीवन मुक्त पुरुष का
जीवन मुक्त महा, जीवन मुक्त महापुरुष जीते जी वो अशरीर है, जीते जी अशरीर है, है ना। इसके विषय में श्रुति प्रमाण को दिखा दिया, अब स्मृति को दिखा रहे हैं। स्थित प्रज्ञ से का भाषा, भगवान कहते हैं गीता में स्थित प्रज्ञ का, स्थित प्रज्ञ के क्या भाषा, भाषा मतलब संस्कृत है कि हिंदी, वो नहीं, भाषा का अर्थ लक्षण यहाँ पर। <laughs> स्थित प्रज्ञ महापुरुष का क्या लक्षण है, क्या पहचान है, है ना। हाँ, भाष्य देखो इत्याद्यः, तो यहाँ पर कहा गया स्थित प्रज्ञ लक्षणानि आचक्षाणः। स्थित प्रज्ञ जो जीवन मुक्त महापुरुष है, जो अपने स्वरूप में स्थित है, है ना, ऐसा जो महापुरुष है उनके लक्षण को कहती हुई आचक्षाणः, कौन? श्रुति और स्मृति। विदुष सर्व प्रवृत्ति असंबंधम दर्शयते। ये देखो, है ना, किसी भी प्रवृत्ति के साथ ज्ञानी का कोई संबंध नहीं होता है। असंबंधम दर्शयति, कोई संबंध नहीं होता है। समझ में ना? हम्म। इसलिए जो है तस्मात् उपसंहार करते हैं। देखो टीका माया, प्रकृतम उपसंगरति तस्मात् न अवगत ब्रह्मात्म भावस्य। ये देखो यहाँ पर लिखा भाष्य में, हाँ, तस्मात् कहते हैं। क्या कहते हैं? देखो, न अवगत ब्रह्मात्म भावस्य यथा पूर्वम संसारित्वम। पहले कहा था ना, अरे जिसको ब्रह्म का ज्ञान हो गया पहले की तरह संसार ही है। संसार कहाँ जाता है? संसार तो ऐसे ही रहता है पहले की तरह। नहीं कहा कि नहीं कहा? इसलिए ज्ञान से मोक्ष नहीं होगा, ज्ञान से मोक्ष नहीं होगा। हम्म हाँ, तब इसका उत्तर है ऐसी बात नहीं है, क्योंकि ज्ञानी के लिए संसार क्या होगा? बाधित हो गया। इसलिए ज्ञान होने से पहले जैसा संसार था, है ना, ऐसा संसार ज्ञानी के लिए नहीं होता है। ये बोलते हैं न अवगत ब्रह्मात्म भावस्य, अवगत ब्रह्मात्म भाव यस्य अथवा ये न, जिसको ब्रह्मात्म भाव मतलब ब्रह्मात्मता, ब्रह्म स्वरूपता का साक्षात्कार हो गया। अवगत का मतलब साक्षात्कार हो गया। धन में ना, ऐसा जो महापुरुष है, यथा पूर्वम संसारित्वम ना, जैसे पहले मैं करता हूँ, मैं भोगता हूँ, मैं सुखी हूँ, मैं दुखी हूँ, मैं विकारी हूँ, ऐसा जो संसारित्व था ऐसा नहीं रहता ज्ञान के बाद। समझ में आया ना? हम्म। आगे चलो। अच्छा, यस्य तो ऐसे, यस्य तो ऐसा है ना, यथा पूर्वम संसारित्वम, है देखो भाई, और जिसको हाँ ये ब्रह्मसूत्र पढ़ने के बाद भी ऐसा ही संसारित्व है पहले की तरह, <laughs> प्रस्थानत्रयी पढ़ने के बाद भी संसारित्व यदि पहले की तरह है तो उनको ज्ञान हुआ है? उनको ज्ञान हुआ है क्या? ज्ञान हो और उसका फल ना हो, ऐसा नहीं होता है। प्रदीप का प्रकाश हो और अंधकार ना जावे, ऐसा नहीं होता है। हम्म? इसलिए कह रहे हैं यहाँ पर यथा पूर्वम संसारितम यस्य तो, है ना, बाद में भी पहले की तरह संसारित्व रहे पूर्ववत, तो क्या अनुमान करना चाहिए? अभी इसको साक्षात्कार हुआ नहीं। ये बोलते हैं भाई न असौ ब्रह्मात्म भाव, है ना, इसलिए उनके लिए वो व्यक्ति कैसा, कैसा नहीं है, अवगत ब्रह्मात्म भाव न, उसने ब्रह्मा ब्रह्मात्म भाव ब्रह्म स्वरूपता का साक्षात्कार अभी हुआ नहीं। समझ कि नहीं? हाँ, इति अनवद्यम, इसमें किसी प्रकार का दोष नहीं है। समझ में है ना? हाँ, अनवद्यम बोल दिया, कोई दोष नहीं है। हाँ हाँ, तात्पर्य ये है, तात्पर्य ये है कि जो है, जो ब्रह्मात्मा का ज्ञान हो गया, ब्रह्म स्वरूप का साक्षात्कार हो गया, हाँ, तो मुक्ति की प्राप्ति अवश्यंभावी है, अज्ञान की निवृत्ति अवश्यंभावी है। इसलिए क्या हो गया? वेदांत प्रमाण हो गया। वेदांत क्या हो गया? प्रमाण, है ना। इसमें किसी प्रकार का दोष नहीं, ये रत्न प्रभा में दिया है। इसलिए कर्मकांड जैसे शास्त्र है, हित का उपदेश होने से, हित का है अज्ञान निवर्तक ज्ञान ये हित है, ऐसा हित का उपदेश किया कौन? वेदांत शास्त्र है कि नहीं? तो हित शासनात् शास्त्रत्वम, इसलिए वेदांत में किसी प्रकार का दोष नहीं है। हो गया ना? हम्म, अच्छा, आगे देखो, यत् पुनर्उक्तम, थोड़ी टीका ले लेते हैं हम लोग। ननु उक्तम यदि जीवस्य ब्रह्मात्मत्व अवगतिर एव सांसारिक धर्म निवृत्ति हेतु हो, भामती में चल रहे हैं। देखो, जिस जीव को ब्रह्मात्मत्व अवगति, ब्रह्म स्वरूपता का साक्षात्कार हो गया ना, तो ब्रह्मात्मत्व जो अवगति है, साक्षात्कारात्मक जो ज्ञान है, यही हो गया सांसारिक धर्म की निवृत्ति का क्या है, हेतु है। सांसारिक धर्म की निवृत्ति किससे होगी? ज्ञान से होगी। ये आप कह रहे हो, चलो तुम्हारी बात थोड़ी देर के लिए मान लिया, है ना। तब तो हंत, हाँ हंत लिखा है, हंत, हंत अव्यपद है, हंत मननादि विधान अनर्थक्यम, है, तब तो मनन निध्यासन का विधान क्यों किया गया?
जी
श्रवण से तो ज्ञान हो जाएगा। पूर्व पक्षी कह रहे हैं, थोड़ी देर के लिए बंद करेंगे,
बंद करें सर।
हाँ थोड़ी देर के लिए बंद।
हम्म चलो। तो कहते हैं सांसारिक धर्म निवृत्ति हेतु, सांसारिक धर्म के निवृत्ति का हेतु क्या है? ज्ञान। है? ज्ञान है ना? तत्वमसि बस तुम्हारा स्वरूप ब्रह्म है, तो श्रवण से ज्ञान तो हो जाएगा, श्रवण से ज्ञान हो जाएगा फिर मोक्ष की प्राप्ति तो हो गई। फिर मनन निध्यासन व्यर्थ हो गया, मंतव्य निध्यासितव्य, ये पूर्व पक्षी कह रहा है, है ना? मतलब हंता मतलब व्यर्थ है ये, है ना?
हम तक अर्थ व्यर्थ
हाँ, हंता मतलब व्यर्थ है, है ना? हंत है ना? अथवा आश्चर्य में भी होता है, आश्चर्य में भी होता है हंत का अर्थ, आश्चर्य में भी होता है। बोले मननादि विधान अनर्थक्यम, हम्म ठीक है, मननादि का विधान करना क्या है? अनर्थक, व्यर्थ है मतलब। तस्मात् इसीलिए जो है प्रतिपत्ति विधि पराहा वेदांता इति, ठीक है। हाँ, प्रतिपत्ति मतलब क्या? उपासना। उपासना विधि का विधि में ही तात्पर्य है वेदांत का, समझ में नहीं? पहले उपास्य ब्रह्म को जानो, सत्यम ज्ञानम अनंत ब्रह्म, फिर क्या करो? उसको उपासना करो, उसकी उपासना करो। ये उपासना के लिए मनन निध्यासन कहा गया है। ऐसा में ये बोलते हैं, देखो तस्मात् प्रतिपत्ति विधि पराहा वेदांता, इसलिए वेदांत का तात्पर्य किसमें है?
उपासना।
उपासना में है। प्रतिपत्ति मतलब उपासना, ठीक है।
जी।
इसलिए तद अनुभाष्यम दूषयति, हाँ, उसका अनुवाद, ठीक है। अनुभाष्य मतलब क्या? अनुवाद भाष्य। अनुवाद भाष्य को दिखा करके उसके ऊपर क्या करते हैं? दोष दिखा रहे हैं, दोषयति। पूर्व पक्ष ने कह दिया कि वेदांत का तात्पर्य किसमें है? उपासना में। मंतव्य निध्यासव्य निध्यासितव्य, ये उपासना का विधान किया गया है। पहले उपास्य का स्वरूप का श्रवण करो, फिर उसका क्या करो? उपासना करो। हो गया कि नहीं? हाँ, ऐसा बोलता है। <clears throat> अच्छा, इसलिए कह रहे हैं यत पुनरुक्तम, ये अनुवाद पहले कर रहे हैं। यत पुनरुक्तम जो पूर्व पक्षी ने कहा भाष्य में, श्रवणात् पराचिनयोर, वेदांत का श्रवण किया, श्रवण करने के बाद क्या करो? साधना करो, बोलते कि नहीं? क्या करते हैं? साधना करो, सुबह उठ कर के नहीं तो गुफा में जाओ, हैं? तो साधना क्या है? उपासना। उपासना ही साधना है, यही है पुरुषार्थ, ऐसे कहते हैं कि नहीं उपासना करने वाले। तो मनना निध्यासन और दर्शना क्यों ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि मनन निध्यासन का हाँ, उपदेश किया गया है ना, किसके बाद? श्रवणात् पराचीन, श्रवण के बाद।
वेदांत का श्रवण के बाद मनन कहा गया, फिर निध्यासन कहा गया, ठीक है ना? ऐसा दर्शनात्, ऐसा सुना गया, देखा गया है। इसीलिए विधि शेषत्व ब्राह्मणो न स्वरूप पर्यवसायित्वम, इसलिए विधि का अंग हो गया ना ब्रह्म, उपासना विधि का क्या हो गया? अंग हो गया, मतलब ब्रह्म की उपासना करो। न स्वरूप पर्यवसायित्वम, ठीक है ना? स्वरूप का पर, स्वरूप का पर्यवसान, स्वरूप में पर्यवसान होगा किसका? ब्रह्म का। ब्रह्म के स्वरूप का साक्षात्कार हो गया और और कोई प्रयोजन नहीं है ब्रह्म का। समझ में ना? ऐसा वेदांती लोग कहते हैं ना, इसमें तात्पर्य नहीं है। तो ब्रह्म का पहले श्रवण करो, फिर ब्रह्म का विनियोग किसमें होगा?
इसमें नहीं होगा।
विनियोग उपासना में होगा, पूर्व पक्षी कह रहा है।
पूर्व पक्ष
हाँ, ये बोलते हैं, ठीक है ना? हाँ, ये विधि का अंग हो गया ना। विधि कौन? उपासना विधि।
उपासना।
उपासना विधि का अंग हो गया ब्रह्म। स्वरूप पर्यवसायित्वम, स्वरूप में पर्यवसाय नहीं हुआ ना, कौन? ब्रह्म। मतलब ब्रह्म को केवल जानने में ही ब्रह्म का उपयोग हुआ। ब्रह्म को जान लिया तो कुछ को नहीं करना, आप वेदांती लोग कहते हो, लेकिन ऐसा नहीं। जैसे आपने दधि को जान लिया, दधना जो होती, तो दधि को जान लिया तो क्या दधि का काम हो गया?
नहीं हवन।
उसका जाग करना पड़ेगा, हवन करना पड़ेगा। हाँ, ऐसा ब्रह्म में नहीं बोल रहा है पूर्व पक्षी। ब्रह्म को पहले जानो, फिर ब्रह्म की उपासना करो, है ना? ये पूर्व पक्ष ऐसा जो कहा था, यत पुनरुक्तम सिद्धांत बोलता है, है ना? इसके ऊपर ना, ठीक है ना? हम्म, थोड़े टीका ले लो। मनन निध्यासन रोपी न विधि, हम्म, तयोर अन्वय अन्वय व्यतिरेक सिद्ध साक्षात्कार फलयोर विधि स्वरूपैर वचनैर अनुवादात। सिद्धांति बोलते हैं भाई, सिद्धांति बोलते हैं कि मनन और निध्यासन जो है ना, इसमें भी कोई विधि नहीं है। आत्मा बारे श्रोतव्य मंतव्य निधिध्यासितव्य। मनन और निध्यासन इसमें कोई विधि नहीं है। मनन करना है, विधि निध्यासन करना, इसमें भी कोई विधि नहीं है। भामती कल बोल रहे हैं, क्यों नहीं है? अरे जो अज्ञान तो है ना, उसका विधान किया जाता है।
जो अज्ञात है उसका विधान किया जाता है शास्त्र से। ठीक है ना? मनन और निध्यासन ये अज्ञात नहीं, ज्ञात है, ये बोल रहे हो। भामतीकार बोल रहे हैं है ना? हम्म, कैसे? सुनो फिर। मनन निध्यासनयोर <laughs> मनन निध्यासनयोर अपि न विधि। ठीक है ना? हाँ क्यों? तयोर अन्वय व्यतिरेक सिद्ध साक्षात्कार। साक्षात्कार फलयोर। ये देखो नारा विधि स्वरूपेर वचनेर अनुवादा क्योंकि अन्य सहचार व्यतिरेक सहचार से सिद्ध है। जिसका फल, कौन सा फल? साक्षात्कार फल। ठीक से देखो। हाँ तो यह मतलब कौन? मनन निध्यासन यो हो मनन और निध्यासन, उसका फल क्या है?
मनन निधिध्यासन
साक्षात्कार। है कि नहीं? किसका फल?
मनन और निधिध्यासन।
मनन निध्यासन। ये किससे सिद्ध हो गया? अन्य सहचार और व्यतिरिक्त सहचार से सिद्ध हो गया। इसलिए अन्वय व्यतिरेकाभ्याम सिद्धे, है ना, अथवा सिद्धम, ठीक है ना? अन्वय व्यतिरेकाभ्याम सिद्धम साक्षात्कार फलम ययो। हो आया समझ में? बहुबरी समाज करना पड़ता है। अन्वय और व्यतिरिक्त सहचार से साक्षात्कार रूपी फल जिसका सिद्ध हुआ। मतलब क्या है? मन निध्यासन करेंगे तो साक्षात्कार होगा। मन निध्यासन नहीं करेंगे तो साक्षात्कार नहीं होगा।
नहीं होगा।
हुआ कि नहीं हुआ? दोनों में कार्य करना भाव हुआ कि नहीं हुआ? साक्षात्कार रूपी जो ज्ञान है, ये हो गया फल। और मनन निध्यासन हो गया।
साधन।
हाँ जो केवल सुन लिया, मनन निध्यासन नहीं करेगा तो ज्ञान कैसे होगा?
कुछ पक्ष मानते ना सो केवल श्रवण से भी ज्ञान हो जाए।
अरे भाई, वो वो उत्कृष्ट अधिकारी हो तो हाँ वो तो अपवाद स्वरूप है वो, ठीक है।
उत्कृष्ट।
तो जैसे पहले कहा षड्जादि संस्कार है ना, षड्जादि, संगीत संगीत। <laughs> संगीत है ना, जिसको संगीत का संस्कार नहीं है, जिसने अभ्यास नहीं किया है, स्वर के ज्ञान का, सारे ज्ञान आदि स्वर का ज्ञान है ना हाँ जिसने अभ्यास नहीं किया है तो संगीत का ज्ञान होगा। संगीत का अभ्यास किया हो तो उसको संगीत का ज्ञान होगा, षड्जादि स्वर का ज्ञान होगा। और जिसने अभ्यास नहीं किया हो तो नहीं होगा। तो अन्न सहचार व्यतिरिक्त सहचार से हुआ कि नहीं हुआ? पहले कहा था ना भामती ने, इसी प्रकार मनन हो तो साक्षात्कार हो, तो है ना, अन्न सहचार हो गया। अरे मनन निध्यासन ना हो तो साक्षात्कार नहीं हो। इसलिए ज्ञात हुआ कि नहीं हुआ? तो साक्षात्कार रूपी फल का साधना मनन निध्यासन है, ये ज्ञात हुआ? किससे हुआ?
अन्वय
अन्न सहचार व्यतिरिक्त सहचार से हुआ। इसलिए मंतव्य और निध्यासितव्य यहाँ पर विधान नहीं है, कोई विधि यहाँ पर नहीं है। ऐसा में ये ये कह रहे भामतीकार का अभिप्राय है ना। इसलिए विधि स्वरूप है, ये विधि नहीं है, विधि स्वरूप है, वो विधि छाया है।
छाया।
हम्म धन में कि नहीं? ये स्वर्ग कामो जजेत, वहाँ पर तो विधि है, यहाँ पर कोई विधि नहीं है। लग गया कि नहीं? हम्म चलो। अथ कस्मात् मननादि विधिरेव न भवति भामती में, भाई और क्या हेतु है जो कि मनन निध्यासन विधि नहीं है, यहाँ पर कोई विधि विधान नहीं है। हाँ इत्यतः यदि ही, देखो लिखे भाष्यकार में, हम्म भाष्य अवगत्यर्थत्वाद मनन निध्यासन हो, ये भाष्य था कि मनन निध्यासन किसके लिए है? अवगति। अवगति मतलब?
अनुभव पर्यंत साक्षात्कार।
अवगति मतलब साक्षात्कार। साक्षात्कार हो गया फल मनन निध्यासन, मतलब ये सिद्ध है। ये क्या है? सिद्ध है। मनन निध्यासन करने पर साक्षात्कार होगा, ये सिद्ध है। ये अन्न संचार व्यतिरिक्त संचार से भामतीकार के अनुसार हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है। हम्म अतः यदि ही हम्म क्या
महाराज जी साक्षात्कार और ब्रह्माकार व्यक्ति में कोई अंतर नहीं है ना?
ब्रह्मकार वृत्ति संशय विपर्य रहित हो तब होगा।
और साक्षात्कार?
अरे वही तो कह रहा हूँ, संशय विपर्य रहित जो ब्रह्माकार वृत्ति होती है ना, उसको कहते हैं साक्षात्कार।
समझा।
हम्म ऐसा होता है। चलो, तो साक्षात्कार ये हो गया फल मनन निध्यासन का, ये सिद्ध हो गया ना? हम्म सिद्ध हो गया कि नहीं? भाष्य लो, अवगत्यर्थत्वा मनन निध्यासन हो। आगे देखो भाष्य, यदि ही अवगतम ब्रह्म हाँ, अन्यत्र विनियोज्यता भवेत् तदा विधि शेषत्वम। भाष्यकार भगवान ही कहते हैं, है ना। यदि अवगतम है अवगतम ब्रह्म, ब्रह्म का ज्ञान आपको हुआ, ठीक है, और ऐसे जो अवगत जो ब्रह्म है उसका विनियोग अन्य किसी साधन में करते, है ना, अन्यत्र विनियुज्यत, अन्य किसी साधन में विनियोग करते, किसका? ब्रह्म का।
ब्रह्म का।
तदा विधि शेषत्वम, तदा विधि शेष, विधि का अंग होता, मतलब ब्रह्म का विधान करते। फिर जैसे दधि को आपने जान ला, दधना जो होती तो दधि हो गया साधन, फिर विनियोग करोगे ना जाग में, किसका? दधि का। दधि हो गया अंग, अंग हुआ कि नहीं हुआ? ऐसा ब्रह्म को जान लिया तो ब्रह्म को क्या करोगे?
किसी में नहीं करें।
कहाँ पर करोगे? कुछ नहीं, अपने स्वरूप ब्रह्म को जान लिया तो कुछ करना नहीं पड़ता है। <laughs> अब ब्रह्म स्वरूप को जान करके किसमें विनियोग करते ब्रह्म का, तब तो ब्रह्म का ब्रह्म अंग हो जाता किसी विधि का, दधि आदि की तरह। यही यहाँ पर कह रहे हैं, समझ में ना? ठीक है। हाँ, न तो तद अस्ति, परंतु ऐसा नहीं है, ब्रह्म किसी का अंग नहीं है। ठीक है नारायण, भाष्य ले रहे हैं, भाष्य। मनन निध्यासनयोर अपि श्रवणवद अवगत्यर्थत्वात्, है ना, कि जैसे श्रवण जो साधन है, ये जैसे साक्षात्कार का क्या है, साधन है, है ना।
साधन
अवगति हो गया प्रयोजन, अवगत्यर्थत्वाद अवगति साक्षात्कार, साक्षात्कार के लिए साधन होता है श्रवण। श्रवण नहीं करेंगे तो ज्ञान होगा?
नहीं होगा।
और लोग बोले रमण महर्षि को कैसे हुआ?
पूर्व जन्म
हाँ, अरे पूर्व जन्म में लोग यही ना बोलते हैं, पूर्व जन्म में जैसे स्वर्ग के देवता आदि भी होते हैं, हाँ, उनको श्रवण अभी इस जन्म में श्रवण करने की जरूरत नहीं है, लेकिन पहले का श्रवण किया हुआ रहता है। इसलिए इंद्र आदि को भी स्वर्ग है ना, देवता आदि को भी ज्ञान हो जाता है। कर्म में अधिकार न होने पर भी ज्ञान में अधिकार इसलिए होता है क्योंकि उनको संस्कार है। किसका? पूर्व जन्म का। पूर्व जन्म में जो अध्ययन किया हुआ है, हाँ, उसी का संस्कार होता है। बात समझ में आई? ऐसा होता है, है ना। जैसे कि माताओं के भी होता है, है ना, माताओं को, है ना, मान लीजिए पूर्व जन्म में अध्ययन किया है और इस जन्म में अध्ययन नहीं किया है, और पूर्व संस्कार आ गया, हाँ, तो नहीं होगा साक्षात्कार? बोलो, हो जाता है, क्या आपत्ति है, ऐसा होता है। <clears throat> जैसे मदालसा है, क्या है? <laughs> मदालसा है कि नहीं? <laughs> अपने पुत्र को उपदेश किया, ऐसा होता है। चलो, मनना ये हो गया। तो मनन निध्यासनयोरपि श्रवणगत अवगत्यर्थत्वात्, टीका देख लो पूर्व पन्न में, न तावद मनन निध्यासने प्रधान कर्मणि अपूर्व विषय अमृतत्व फले इति उक्तम अधस्तात्। ये पहले कहा था नारायण, मनन निध्यासन जो है ना, हम्म, ये प्रधान कर्म में, प्रधान कर्मणि अपूर्व विषय, ठीक है, प्रधान कर्म जो है जिसका विषय अपूर्व है, जिसका फल क्या है? अमृतत्व है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, प्रधान कर्म नहीं। इति उक्तम अधस्तात्, ऐसा पहले क्या है? कहा गया है। क्या कहा गया है कि मनन निध्यासन कोई प्रधान कर्म हो अपूर्व के लिए, अमृतत्व फल के लिए, ऐसा नहीं है।
जी।
ठीक है नारायण? हम्म, ये अतो तब तक गुण कर्मत्व अनयो हो, है ना, अवघात प्रोक्षणादिवत परिशिष्यते। हाँ, यदि प्रधान कर्म नहीं हुआ तो गुण कर्म मान लो। क्या मान लो?
गुण
गुण कर्म मान लो। गुण कर्म कैसे है? जैसे देखो, बृहीन अवहंती, ये हो गया गुण कर्म हो गया। हम्म, क्या?
गुण कर्म।
हाँ, बृहीन अवहंती, जैसे ब्रीही को कूटते हो ना, हाँ, स्वर्ग कामो जजेत, वहाँ पर तो प्रधान कर्म हो गया। और गुण कर्म क्या है? बृहन, जहाँ पर संस्कार होगा, जिस द्रव्य का संस्कार होगा ना, उसके लिए विधि करो, विधान करोगे, उसको बोलते हैं गुण कर्म।
जी। उसका जी।
क्या कहेंगे?
गुण कर्म।
गुण कर्म। यदि प्रधान कर्म नहीं हुआ तो गुण कर्म मान लो। क्या मान लो?
गुण कर्म।
गुण कर्म मान लो, है ना। ये कह रहे हो गुण कर्मत्वम अनयो हो, अनयो हो कयो हो मन निध्यासन।
मनन निधिध्यासन।
मनन निध्यासन को गुण कर्म मान लो, ठीक है, जैसे दिखा है, क्योंकि प्रधान कर्म यदि नहीं मानेंगे तो क्या मानेंगे?
जी।
गुण कर्म मान लो। हाँ, जैसे अवघात प्रोक्षणादिवत, जैसे अवघात करते हैं ना, ब्रीही को कूटते हो तो चावल निकलेगा ना, फिर क्या करें? प्रोक्षण करेंगे ऐसा सूप से, उसका संस्कार हो जाएगा। ये सब होता है गुण कर्म, इसको कहते हैं गुण कर्म, कहते हैं गुण कर्म।
जी।
समझ में नहीं आया? ये परिशेष से यही हुआ, इसलिए मनन निध्यासन को क्या मानो? बोला मन निध्यासन करेंगे तो किसी का संस्कार होगा, ऐसा मान लो। <laughs> ये कहना चाहता है, पूर्व पक्षी कहना चाहता है, ठीक है। तो तदपि अयुक्तम सिद्धांति बोलते हैं, ये भी ठीक नहीं है। क्यों? अन्यत्र उपयुक्त उपयक्ष मानत्व अभावात आत्मना। अरे आत्मा जो है ना, ना कहीं उपयुक्त है ना कहीं उपयुक्त मान है। मतलब क्या है? एक होता है दो, हाँ, द्रव्य दो प्रकार के होते हैं, एक उपयुक्त होता है, एक उप, उपयुक्त मान होता है। ऐसे शब्द आते हैं ना, इसलिए लोग घबरा जाते हैं भामती में, अरे क्या उपयुक्त है, क्या उपयुक्त मान है। थोड़ा धैर्य रखना पड़ता है ना। हाँ? तो दो प्रकार के द्रव्य होते हैं, एक उपयुक्त और एक क्या है, उपयुक्त मान। उपयुक्त क्या है? दधि।
उपयुक्त क्या है? जैसे दधि हो गया, है कि नहीं? जिसका उपयोग किया गया, उसके लिए कुछ करना पड़ता है क्या? दही लाओ और क्या जाओ, है ना? लेकिन एक होता है उपयोग क्षमाण। उपयोग क्षमाण कैसे है? जैसे ब्रीह आदि हो गया, हाँ? चावल चावल उसको अवघात करोगे, क्या करेंगे? कूटेंगे, फिर उसका प्रोक्षण करोगे, ये हो गया उपयोग क्षमाण। दो प्रकार का द्रव्य हो गया, हाँ? ना आत्मा कहीं उपयुक्त है, ना कहीं उपयुक्त क्षमाण। जैसे दही, दधी हो गया उपयुक्त जाग में, हम्म? अब ब्रीह आदि क्या हो गया? उपयुक्त क्षमाण हो गया। ऐसा आत्मा कुछ है क्या? आत्मा कुछ है क्या? नहीं ना है। हाँ, दधि तो आपने बना बना हुआ जमा हुआ ले आया, वो उपयुक्त हो गया आत्मा का, ये क्या बोलते हैं जाग में। अब ब्रीह आदि उपयुक्त आगे उपयोग होगा, प्रोक्षण आदि करके कूट करके। ऐसा आत्मा कहाँ है कहीं? कहाँ पर उपयुक्त होगा और कहाँ आगे उपयुक्त माण होगा? ऐसा तो आत्मा नहीं है। स्वरूप का साक्षात्कार हो गया तो अज्ञान की निवृत्ति हो गई, बस लगे ही लगे। हाँ, इसलिए विशेषतस्तु उपनिषद्यस्य उपनिषदस्य कर्म अनुष्ठान विरोधा। इसलिए उपनिषद प्रमाण से जो ज्ञात है आत्मा, धन्यवाद कि नहीं, उसका कर्म में अनुष्ठान नहीं होता है, विरोध है। निर्विशेष आत्मा, निर्विशेष आत्मा का ज्ञान किससे होगा? उपनिषद प्रमाण से। तो उपनिषद प्रमाण से जो आत्मा ज्ञात है, साक्षात्कार हुआ जिसका, है ना, हाँ, उससे कि कर्म का अनुष्ठान नहीं हो सकता है। किस आत्मा का विनियोग होता है कर्म में?
वो जीव का विशिष्ट आत्मा
विशिष्ट आत्मा का, चिदाभास का, जो अपने को कर्ता भोक्ता मान रहा है, जो अपने आप को, है ना, ब्राह्मण आदि मान रहा है, गृहस्थ मान रहा है, ब्रह्मचारी मान रहा है, बराबर है कि नहीं, उसका विनियोग होगा कर्म में, लगे ना। और ब्रह्मचारी का भी नहीं होता सभी कर्म में, जहाँ पर वो कहीं पत्नी भी चाहिए <laughs> कि गायत्री आदि अनुष्ठान करता है तो भाई, तो भाई कोई बात नहीं, ब्रह्मचारी कर लेगा। हाँ, और दूसरा जाग आदि कोई करता है तो कैसे होगा, वहाँ तो पत्नी भी चाहिए कि नहीं। इसलिए भगवान राम जी को भी वो रखना पड़ा, क्या रखना पड़ा, सोने की मूर्ति रखना पड़ा तब, है ना।
मूर्ति मूर्ति
<laughs> अच्छा आगे देखो टीका में प्रकृतम उपसंहरते, प्रकरण का जो विषय चल रहा है ना, उसका उपसंहार करते हैं। तस्मात् न प्रतिपत्ति विद्धि विषयतया शास्त्र प्रमाणकत्वं ब्रह्मण संभवति, है ना। ये लिए प्रतिपत्ति क्या है? उपासना। उपासना विधि का विषय नहीं है ब्रह्म। जो ब्रह्म का प्रमाण क्या है? शास्त्र है। शास्त्र प्रमाणकत्वं ब्रह्मणा, कि नहीं?
जी।
तो ब्रह्म में क्या प्रमाण है? शास्त्र ही प्रमाण है।
शास्त्र ही प्रमाण है।
शास्त्र जनित्वाद कहा तृतीय सूत्र में, शास्त्र जनित्वाद।
जी।
इसलिए शास्त्र प्रमाण वाला जो ब्रह्म है, उस वो विषय किसी विधि का नहीं है, मतलब उपासना विधि का विषय ब्रह्म नहीं है। तदीय ब्रह्मा तम विद्धि नेदम यद इदम उपासते, केन उपनिषद में कहा है ना।
उपासते।
जिस उपास्य ब्रह्म को तुम ब्रह्म समझ रहे हो, वो ब्रह्म का वास्तविक स्वरूप नहीं है वो, कि नहीं? वो तो सविशेष स्वरूप है, वो उपास्य स्वरूप, सविशेष स्वरूप है वो। एवं च सती, टीका में देखो, एवं सिद्ध रूप ब्रह्म परत्वम उपनिषदाम। ये देखो, ये उपनिषद का तात्पर्य किसमें है? ब्रह्म में। वो ब्रह्म कैसा है? सिद्ध है वो। क्या है?
सिद्ध है।
सिद्ध है वो, है ना? वो संप्रकाश है, वो सिद्ध है, है ना? ब्रह्मण शास्त्रार्थस्य धर्मात् अन्यत्वात्। इसलिए क्या हुआ, क्योंकि ये ब्रह्म सूत्र का जो प्रतिपाद्य ब्रह्म है ना, वो कर्मकांड में सिद्ध नहीं है। किसमें सिद्ध नहीं है?
कर्म
कर्मकांड का विषय धर्म अर्थात धर्म जिज्ञासा, और वेदांत का विषय ब्रह्म है।
ब्रह्म जिज्ञासा
ये विषय अलग अलग हुआ कि एक ही हुआ?
अलग हुआ।
अलग हुआ। ये कह रहे ब्रह्मण शास्त्रार्थस्य, वेदांत शास्त्र का प्रतिपाद्य अर्थ हो गया ब्रह्म, है ना? हाँ। धर्मात अन्यत्वात्, कर्मकांड का जो विषय धर्म, उसे अन्य है ब्रह्म, लग गया ना? इसलिए क्या हुआ, भिन्न विषयत्वेन अन्यत्वात्, भिन्न विषयत्वेन ब्रह्म क्या हो गया, भिन्न विषय हो गया ना।
जी।
इसलिए शास्त्र भेदा, विषय अलग अलग होने से शास्त्र अलग अलग हो गया। कर्मकांड का विषय धर्म और ज्ञान कांड का विषय ब्रह्म, ये अलग अलग विषय हुआ। तो अलग अलग विषय होने से ये वेदांत अलग शास्त्र है, ब्रह्मसूत्र उत्तर मीमांसा अलग शास्त्र है। ये कह रहे देखो, अथात ब्रह्म जिज्ञासा इत्यस्य शास्त्र आरंभत्व उपपद्यते। अथात ब्रह्म जिज्ञासा इत्यादि जो ब्रह्मसूत्र है, इसका आरंभ करना युक्त युक्त है। लग गया ना?
जी।
इत्यतः, इसीलिए कहा गया एवं च सती, भाष्य में देखो, अथात ब्रह्म जिज्ञासा, थोड़ा छूट गया, कोई छूट गया। तस्मात् न प्रतिपत्ति विधि विषयतया शास्त्र प्रमाणकत्व ब्रह्मण संभवति इत्यतः स्वतंत्रम एव ब्रह्म। ये देखो, ये ब्रह्म क्या है? स्वतंत्र है। स्वतंत्र मतलब हाँ? क्या स्वतंत्र? पूर्व मीमांसा के विषय से ये विषय भिन्न है, इसलिए स्वतंत्र हो गया, है ना? और ये इस ब्रह्म का विनियोग कहीं नहीं होगा, ब्रह्म का विनियोग कहीं नहीं होगा, लग गया ना?
जी।
हम्म, ऐसा कह रहे हैं। और शास्त्र प्रमाणकम, ब्रह्म में शास्त्र प्रमाण है, शास्त्र जनित का, इसलिए वेदांत वाक्य समन्वयात, सभी वेदांत वाक्यों का समन्वय इसी ब्रह्म में है, लगे ना?
जी।
इति सिद्धम, ये सिद्ध हो गया, लगे ना? एवं च सति भाष्य में अथात ब्रह्म जिज्ञासा इति, अथात ब्रह्म जिज्ञासा जो है इति तद विषय, मतलब क्या? स्वतंत्र जो अद्वैत ब्रह्म है, इसका विषय हो गया ब्रह्मसूत्र का, समझ में ना? ब्रह्मसूत्र का विषय ये हो गया, लग गया ना? तो अथात ब्रह्म जिज्ञासा ये पृथक शास्त्र आरंभ उपपद्यते, ये युक्त युक्त हो गया। तद विषय में बहुव्रीहि समास करो, हाँ, तो स्वतंत्र अद्वैत ब्रह्म, उसको लीजिए तत्शब्द से, वो विषयो यस्य, ऐसा में विषयो यस्य, जिसका विषय अद्वैत ब्रह्म है, ऐसा शास्त्र का आरंभ ये पृथक हुआ। किससे पृथक हुआ?
वो कर्मकांड से।
कर्मकांड से। पूर्व मीमांसा से उत्तर मीमांसा पृथक हो गया, यही उपपद्धति, यही युक्ति युक्त है, हो गया ना? हम्म, बस इतने में रखें। नहीं, एक पंक्ति ले लो, भामती में एक पंक्ति ले लीजिए, है ना, एक पंक्ति। एवं सिद्ध रूप ब्रह्म परत्वम उपनिषदाम, नहीं कल करे तो इसको आगे जाएगा ये। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति।